Hello everyone, welcome to JE classes Meerut. JE classes Meerut में आप सभी का स्वागत है। मैं छवि शर्मा आपको पढ़ाती हूँ Communication Skills। लास्ट लेक्चर तक, लास्ट क्लास तक हम तीन यूनिट्स कवर कर चुके हैं। फर्स्ट यूनिट हमारी Communication Skills की थी, सेकंड थी हमारी क्या कहते हैं बेसिक इफेक्टिव कम्युनिकेशन की, एंड थर्ड यूनिट थी हमारी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की। ये तीन यूनिट्स हम कवर अप कर चुके हैं। लास्ट यूनिट में हम अनसीन पैसेज, अनसीन पोइट्री देख चुके हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट यूनिट के, यूनिट फोर। यूनिट फोर में हम लोग पढ़ने वाले हैं। Unit four is about your writing skills. जैसा कि मैंने आपको लास्ट यूनिट में भी बताया था कि हम इसमें राइटिंग स्किल्स पे वर्क करेंगे। अब राइटिंग स्किल्स में हम क्या-क्या देखेंगे। अब जैसे कि आप कहीं पे स्कूल में हैं या आप कॉलेज में हैं, आपको हॉलीडे चाहिए, छुट्टी चाहिए, तो आप एप्लीकेशन लिखते हैं। अब वो एप्लीकेशन कैसे लिखते हैं, तो वो हम यहाँ पढ़ेंगे कि how to write an application. Application to principal, principal को एप्लीकेशन लिखते हैं। अगर हमें लाइब्रेरियन से कुछ चीज़ चाहिए या लाइब्रेरी कार्ड से इशू है तो हम लाइब्रेरियन को भी एप्लीकेशन लिखते हैं। हम ये देखेंगे। एक टॉपिक हमारा आता है ईमेल ड्राफ्टिंग। ईमेल ड्राफ्टिंग भी हम पढ़ेंगे। एक हम पढ़ेंगे नोटिस ड्राफ्टिंग की नोटिस हम कैसे लिखते हैं। नोटिस ड्राफ्टिंग हम पढ़ेंगे informal and formal letters, informal and formal letters. तो इस तरह से हम काफ़ी सारी राइटिंग प्रोसेसेस, राइटिंग स्किल्स हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। साथ ही में एक टॉपिक है रिपोर्ट राइटिंग और मैसेज राइटिंग, कि मैसेज भी कैसे लिखेंगे और कौन से, कौन सी राइटिंग स्किल किस टाइम पे कैसे यूज़ करनी है वो भी हम यहीं पे यूनिट फोर में सीखेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं हम एप्लीकेशन टू प्रिंसिपल या लाइब्रेरियन। आज की क्लास में हम यही पढ़ेंगे, एप्लीकेशन टू प्रिंसिपल। अब कोई भी एप्लीकेशन लिखने से पहले हमें उसका फॉर्मेट पता होना चाहिए कि जब हम एप्लीकेशन लिख रहे हैं तो उसका फॉर्मेट क्या होगा। तो पहले हम फॉर्मेट डिस्कस करेंगे। जब प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिख रहे हैं तो हम कैसे स्टार्ट करते हैं एप्लीकेशन। हम स्टार्टिंग में लिखेंगे लेफ्ट कॉर्नर से टू द प्रिंसिपल।
हमेशा याद रखें बच्चे प्रिंसिपल की स्पेलिंग में बहुत गलती करते हैं, P R I N C I P A L ही होता है प्रिंसिपल। जब हम प्रधानाचार्य की बात कर रहे हैं तो ये स्पेलिंग लिखेंगे। बहुत सारे बच्चे प्रिंसिपल की स्पेलिंग पी एल ई कर देते हैं जो कि गलत है। इसका मतलब हो जाता है सिद्धांत। तो हमें यहाँ प्रधानाचार्य को एप्लीकेशन लिखनी है तो हम लिखेंगे टू द प्रिंसिपल। इसके नीचे आ जाएगा आपका नेम ऑफ कॉलेज या स्कूल, जो भी आपका कॉलेज है या स्कूल है उसका नाम। आफ्टर that आप नीचे लिखेंगे इसमें इसका एड्रेस कि आपके जो ये प्रिंसिपल लिख, जो आप प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिख रहे हो, इस कॉलेज, जिस कॉलेज से लिख रहे हो, जिस कॉलेज के प्रिंसिपल को लिख रहे हो उसका एड्रेस क्या है, कॉलेज का एड्रेस लिखोगे यहाँ पे आप। इसके बाद नेक्स्ट लाइन में आप लिखेंगे डेट। डेट प्रेजेंट होनी चाहिए कि आज की तारीख क्या है जिस डेट में आप एप्लीकेशन लिख रहे हैं। क्लियर है? इसके बाद नेक्स्ट लाइन में आप लिखेंगे रिस्पेक्टेड सर। अब प्रिंसिपल अगर मेल है तो आप लिखेंगे रिस्पेक्टेड सर, और अगर फीमेल है तो आप लिखेंगे रिस्पेक्टेड मैम। क्लियर है? इतने के बाद आपका कंटेंट स्टार्ट होता है जस्ट यहाँ से। इसमें आप कंटेंट में सारा अपना वो मटेरियल लिखते हैं जिसके लिए आप एप्लीकेशन लिख रहे हैं। यहाँ पे आ जाएगा आपका कंटेंट। अब जब एप्लीकेशन लिखते हैं तो एप्लीकेशन काफ़ी चीज़ों के लिए लिखते हैं कि हमें छुट्टी चाहिए, हम शादी में जा रहे हैं या हम घर से बाहर जा रहे हैं, घूमने जा रहे हैं, तो वो सारी एप्लीकेशन का कंटेंट हम यहाँ पे लिखते हैं। जब हमारा वो कंटेंट खत्म हो जाता है तो हम thank करते हैं। तो लास्ट में आता है नीचे थैंकिंग you. अब आप उनके स्टूडेंट हो, ओबीडिएंट स्टूडेंट हो, तो नीचे हम डालते हैं योर्स ओबीडिएंटली, नेम आपका और उसके नीचे आपका class and roll number. Clear है इतना कि हमने किस तरह से लिखा? एप्लीकेशन लिख रहे हैं प्रिंसिपल को, फॉर्मेट क्लियर होना चाहिए, to the principal, name of college, फिर उसका एड्रेस, डेट, प्रेजेंट डेट जिस डेट में आप एप्लीकेशन लिख रहे हो। उसके बाद रिस्पेक्टेड सर और मैम जिसके लिए भी आप लिख रहे हो, प्रिंसिपल फीमेल है तो मैडम, मेल है तो सर। उसके बाद आपका कंटेंट एंड उसके बाद thanking you, yours obediently, name, class and roll number. इतना क्लियर हो गया। अब जब फॉर्मेट क्लियर हो गया तो हम कुछ एप्लीकेशंस देख लेते हैं कि एप्लीकेशंस लिखी कैसे जाती हैं, कंटेंट कैसा होता है। तो फर्स्ट एप्लीकेशन के साथ स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट एप्लीकेशन आप लोगों को आपकी स्क्रीन पे दिख गई होगी, that is application for leave to attend marriage. आपको फर्स्ट एप्लीकेशन हम लिखवा रहे हैं, जब आपको एप्लीकेशन लिखनी है टू अटेंड मैरिज, कि आपको शादी में जाना है, तो आपको एप्लीकेशन लिखनी है। अब शादी में जाना है, छुट्टी चाहिए तो आपको एप्लीकेशन लिखनी है। अब आप देखते चलिए, फॉर्मेट के साथ कंपेयर करते चलिए। सबसे पहले टू द प्रिंसिपल यही लिखा हुआ है, उसके बाद name of college and address इसी तरह से लिखा हुआ है, बिकॉज जब क्वेश्चन आता है तो क्वेश्चन इस तरह से आता है, यू आर जो भी नाम होगा, यू आर वैभव और Vaishnavi, student of X Y Z public school, तो जो भी नाम आपके उस क्वेश्चन में होगा आपको नाम भी वही लिखना होगा अपना और स्कूल का नाम भी वही लिखना होगा। उसमें चाहे एक्स वाई जेड स्कूल लिखा हो, चाहे ए बी सी इंस्टीट्यूट लिखा हो, जो भी लिखा हो आप वही नाम वहाँ पे मेंशन करेंगे। फिर एड्रेस क्वेश्चन में नहीं गिवन है तो आप एड्रेस कुछ भी डाल सकते हैं। आफ्टर दैट डेट लिखेंगे, प्रेजेंट डेट जो भी डेट है। उसके बाद रिस्पेक्टेड सर, इसी तरह से इसमें लिखा हुआ है कि आपने एड्रेस ऑफ द कॉलेज है, फिर डेट है, फिर हमने डाला सब्जेक्ट। अब जब आप एप्लीकेशन लिख रहे हो तो आप एक डालोगे सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या हो गया? सब्जेक्ट हो गया कि आपने एप्लीकेशन किस चीज़ के लिए ली। अगर सीधे सीधे एप्लीकेशन लिखते चले जाएं तो पूरी एप्लीकेशन पढ़ने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो हम बीच में डालते हैं सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या हो गया? Application for leave to attend marriage. Subject जो पार्ट है एप्लीकेशन में लिखना इज नॉट सो इम्पॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता, ये हम लेटर्स में ज़रूर यूज़ करते हैं। आप यहाँ पे लिखेंगे सब्जेक्ट तो वो ईजी होगा प्रिंसिपल के लिए कि आपने एप्लीकेशन किस चीज़ के लिए लिखी है। तो आपने एप्लीकेशन लिखी है for leave to attend marriage, application for leave to attend marriage, कि आपको एप्लीकेशन लिखनी है छुट्टी के लिए, आप शादी में जा रहे हैं। सर या madam, most respectfully I want to state that there is a marriage in my family. आपको पूरी रिस्पेक्ट के साथ, पूरी इज्जत के साथ मैं बताना चाहता हूँ कि मेरे घर में शादी है, मेरे फैमिली में शादी है। I have to attend a marriage with my family which is going to be conducted in Bangalore. मुझे ये शादी अटेंड करनी है अपने परिवार के साथ जो कि बैंगलोर में होने वाली है। This marriage is on twentieth February twenty twenty one. ये शादी बीस फरवरी को है and we, we will be leaving the town on eighteenth February to attend it. और हम इस शहर को छोड़ रहे हैं शादी अटेंड करने के लिए एटीन्थ फरवरी को। I will join the college from twenty fourth February after returning back. मैं वापस आके कॉलेज ज्वाइन करूंगा या करूंगी चौबीस फरवरी को जब मैं वापस आ जाऊंगी। Hence kindly grant me leave from start date to end date. मतलब कि मुझे छुट्टी दीजिए। स्टार्ट डेट क्या हो गई, एटीन को जा रहे हैं तो सेवनटीन से एटीन से जब से छुट्टी चाहिए तब से टू एंड डेट ट्वेंटी फोर को ज्वाइन कर रहे हैं तो ट्वेंटी थ्री तक छुट्टी मुझे चाहिए। I shall be really grateful to you. मैं आपका बहुत आभारी रहूंगा। Thanking you, yours obediently, name of the student and then roll number. Clear है? एप्लीकेशन किस तरह से हमने लिखी कि हम शादी अटेंड करने के लिए जा रहे हैं, तो हमने कंटेंट किस तरह से क्रिएट करा, हमने उसमें बता दिया कि मोस्ट रिस्पेक्टफुली मैं आपको बताना चाहता हूँ मेरे घर में, मेरी फैमिली में एक शादी है और मैं वो शादी अटेंड करने जा रहा हूँ अपनी फैमिली के साथ। शादी इस तारीख की है, मैं इस तारीख में जा रहा हूँ और मैं इस तारीख में वापस आऊँगा और आके स्कूल वापस या कॉलेज वापस ज्वाइन करूँगा। तो ये वाला आपको एप्लीकेशन समझ में आ गई। Coming back to second example, अब हम सेकेंड एग्जाम्पल देखेंगे सेकेंड स्लाइड में।
तो सेकेंड स्लाइड अब आपकी आएगी application, leave application for one day. अब एक दिन की छुट्टी चाहिए बस। एक दिन की छुट्टी का रीज़न कुछ भी हो सकता है कि आप किसी रिलेटिव के घर जा रहे हो या आपके घर कोई गेस्ट आ गया है, या फिर क्या कहते हैं आपको बुखार हो गया है या आप बीमार हो, कुछ भी अर्जेंट वर्क आ सकता है, तो आपको तब छुट्टी चाहिए, तो तब आप एप्लीकेशन कैसे लिखेंगे। सेम प्रोसेस है जैसे लास्ट में था, to the principal, address of college, then उसका to the principal name of college आएगा बीच में, and then address of college, उसके बाद प्रेजेंट डेट, जो भी आपकी डेट है, फिर सब्जेक्ट हमने क्या लिख दिया, leave application for one day, कि हमें एक दिन की छुट्टी चाहिए। Next, sir madam, I am a student of class and section, मैं स्टूडेंट हूँ, क्लास और सेक्शन मेंशन करेंगे कि आप कौन सी क्लास के स्टूडेंट हैं और कौन से सेक्शन के हैं। एट योर कॉलेज, आपके कॉलेज में। This is to inform you that I have to visit my grandfather's house due to some important work along with my parents. कि आपको बताना था कि मुझे एक अर्जेंट वर्क है अपने दादा दादी के घर पे अपने पेरेंट्स के साथ, इसलिए मुझे वहाँ पे जाना पड़ेगा। Hence I will not be able to come to college tomorrow, इसीलिए मैं कल कॉलेज नहीं आ पाऊंगा। Kindly grant me leave for one day, कृपया करके मुझे एक दिन की छुट्टी दे दें। I shall be really grateful for to you, मैं आपका बहुत ज़्यादा आभारी रहूँगा। Next, thanking you, yours obediently, नीचे आप नाम लिख देंगे and then roll number. Clear है सेकेंड एप्लीकेशन किस तरह से हमने लिखी। सेकेंड एप्लीकेशन के बाद एक एग्जाम्पल हम और लेंगे। जैसे ये हमने दो एप्लीकेशंस कर ली, एक मैरिज के लिए, एक कर ली लीव के लिए। Coming to third example, third है application for going out of station, कि आप शहर से बाहर जा रहे हैं तो आप एप्लीकेशन किस तरह से लिखेंगे। सेम फॉर्मेट वही रहेगा, to the principal, name of college, address, फिर डेट, फिर सब्जेक्ट की leave application for going out of station, फिर सर मैडम। आफ्टर दैट अब कंटेंट है थोड़ा सा चेंज हो गया, क्योंकि आपको किस लिए चाहिए छुट्टी, कि आप बाहर जा रहे हैं। तो I beg to say that I am student of class, आपकी क्लास और सेक्शन मेंशन करेंगे एट योर कॉलेज, कि मैं बताना चाहता हूँ कि मैं आपके कॉलेज का स्टूडेंट हूँ, इस क्लास का, इस सेक्शन का। I have my family function in Delhi and all my family members are going to attend it, कि मेरे घर में एक फैमिली फंक्शन है दिल्ली में और मेरा सारा परिवार उसको अटेंड करने जा रहा है। Hence I am also leaving with them and will not be able to attend college from start date to end date, कि मैं भी उनके साथ इस फैमिली फंक्शन को अटेंड करने के लिए जा रहा हूँ, इसलिए मैं कॉलेज इस तारीख से इस तारीख तक नहीं आ सकता। I request you to cordially grant me leave for number of days, मैं आपसे इजाज़त मांगता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप मेरे को इतने दिन की छुट्टियाँ दे दें। After coming back I will try to finish the, finish the syllabus covered in my absence with the help of my teachers and fellow classmate. आने के बाद मैं कोशिश करूंगा कि मैं अपने टीचर्स की हेल्प से और अपने क्लासमेट्स की हेल्प से जो मेरा सिलेबस है उसको कवर अप कर पाऊँ।
I shall be really grateful to you if you approve my leaves. मैं आपका बहुत ज़्यादा आभारी होऊँगा अगर आप मुझे मेरी छुट्टियों के लिए अनुमति दें। नेक्स्ट क्लास फिर वही हो जाएगा, thanking you, yours obediently, your name, class and section, and last में रोल नंबर। क्लियर समझ में आ गया कि एप्लीकेशन आपने प्रिंसिपल को लिखी तो किस तरह से लिखी। तीन एग्जाम्पल्स हमने लिए, तीनों एग्जाम्पल्स आपको क्लियर हो जाने चाहिए। अब इसके बाद हम कुछ और देखेंगे। जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि हम पढ़ेंगे एप्लीकेशन, स्लाइड का काम लगभग खत्म हो गया है। इसके बाद हम बात करते हैं एप्लीकेशन ऑफ प्रिंसिपल, आपको समझ में आ गया होगा। अब हम बात करेंगे कुछ और एप्लीकेशंस की। मैं इसको इधर से रब कर देती हूँ। मैंने आपको बताया था कि हम एप्लीकेशंस पढ़ेंगे, एप्लीकेशन टू प्रिंसिपल और लाइब्रेरियन। अभी हमने देखा कि हमने एप्लीकेशन पढ़ी प्रिंसिपल के लिए। अगर आपको एप्लीकेशन लिखनी है लाइब्रेरियन को, जैसे कि अगर आपका, आ, लाइब्रेरी कार्ड मिसप्लेस हो गया, आपको बुक्स चाहिए, या आपको लाइब्रेरियन से कहना है कि लाइब्रेरी में कुछ एक्स्ट्रा बुक्स अवेलेबल कराएँ, कुछ और बुक्स लेकर आएँ, तो आप वो एप्लीकेशन किस तरह से लिखेंगे, हम इसी में ही देखेंगे। हमने जब प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिखी थी तो हमने किस तरह से लिखा था, हमने लिखा था to the principal, name of college, address, present date हमने डाली थी। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल कंप्लीट लेके दिखाऊंगी, फॉर्मेट के साथ नहीं दिखा रही, कंप्लीट एग्जाम्पल लेंगे हम एक एप्लीकेशन टू लाइब्रेरियन के लिए। सपोज that आपको क्वेश्चन मिला है कि you are, आपको क्वेश्चन मिला है you are Vaibhav, you are Vaibhav of class twelfth of X Y Z public school. Write an application, write an application to librarian for arranging more books on literature. आपको बोलना है, क्वेश्चन समझ में आ गया होगा कि आप वैभव हो क्लास ट्वेल्थ के X Y Z public school के, आपको एक एप्लीकेशन लिखनी है लाइब्रेरियन को कि वो और लिटरेचर की बुक्स अरेंज करे। तो स्टार्ट कैसे करेंगे?
सेम फॉर्मेट लेंगे जैसे हमने पहले लिया था, टू द, वहाँ प्रिंसिपल को लिख रहे थे इसलिए प्रिंसिपल, अब हम लाइब्रेरियन को लिख रहे हैं, टू द लाइब्रेरियन। मैंने आपको बताया था कि जब आपको क्वेश्चन में नाम दिया होगा तो आप वही नाम लेंगे। तो यहाँ स्कूल का नाम दिया है X Y Z public school, तो आप यहाँ लिखेंगे X Y Z public school. अब इसमें एड्रेस मेंशन नहीं है तो आप एड्रेस कुछ भी डाल सकते हो। मैंने यहाँ डाल दिया उत्तर प्रदेश। क्लियर है? आफ्टर that अब आपको एप्लीकेशन किस लिए लिखनी है, application to librarian for arranging more books on literature. तो आप सब्जेक्ट लिख सकते हैं यहाँ पे। सब्जेक्ट क्या हो जाएगा हमारा, application for arranging more books on literature. Clear है? आपने to the librarian X Y Z public school Uttar Pradesh, फिर सब्जेक्ट लिख दिया। नेक्स्ट अब आप यहाँ लिखेंगे रिस्पेक्टेड मैम। रिस्पेक्टेड मैम, अब आपको क्या कहना है, आपको कहना है कि मैम मैं स्टूडेंट हूँ आपके ही स्कूल का और मुझे मुझे आपकी लाइब्रेरी में या अपने स्कूल की लाइब्रेरी में कुछ एक्स्ट्रा बुक्स चाहिए लिटरेचर की, तो क्या आप उन्हें अरेंज करा सकते हैं और आप अरेंज कराएँगे तो मैं आपका बहुत आभारी होऊँगा। इस तरह से लिखेंगे। तो हम कैसे करेंगे, I, I beg to say that I am student of class twelfth of your school. पहले हमने बताया कि हम कौन है, कि मैं एक स्टूडेंट हूँ क्लास ट्वेल्थ का आपके ही स्कूल का। I want some extra literature books, literature books in library as, अब लिटरेचर बुक आपको क्यों चाहिए ये भी तो बताना पड़ेगा, तो आप लिखेंगे साथ में as I have gone through, I have gone through कि मैं through all the material available in library. जितना भी मटेरियल लाइब्रेरी में अवेलेबल है उसको मैं पढ़ चुका हूँ, मैं उसको पढ़ चुका हूँ। तो नीचे लास्ट में आप लिख देंगे kindly arrange some more books, more books, कि आप ऑन लिटरेचर, कि लिटरेचर पे आप कुछ और बुक्स अरेंज कर दीजिए। क्लियर है? लास्ट आप कर देंगे फिर थैंकिंग यू योर्स ओबिडेंटली, आपका नाम, नाम क्वेश्चन में दिया था वैभव, और नीचे आपकी क्लास, क्लास ट्वेल्थ। अब इसमें हमने डेट यहाँ मेंशन नहीं करी है तो हम डेट यहाँ मेंशन कर देंगे, दैट इज जो भी आपकी आज की डेट है, कि आ, जो आप एप्लीकेशन लिख रहे हो वहाँ पे टीचर को पता होना चाहिए कि किस डेट में एप्लीकेशन आई है। क्लियर है? एक बार फिर से देख लीजिए। याद रखना है कि जितने भी ये आपके फॉर्मेट की चीज़ें हैं ये लेफ्ट कॉर्नर से स्टार्ट होंगी आपके पेज के। कोई भी चीज़ ऐसा नहीं टू द प्रिंसिपल या टू द लाइब्रेरियन आप सेंटर में लिखोगे, सेंटर में नहीं लिखी जाती हैं, ये लेफ्ट कॉर्नर में लिखी जाएंगी, to the librarian X Y Z public school Uttar Pradesh, और इस तरह से आप अपनी एप्लीकेशन लिखेंगे। इसके साथ आप लोगों को समझ में आ, आ गया होगा कि एप्लीकेशंस किस तरह से लिखी जाती हैं। ये एप्लीकेशन वाला टॉपिक राइटिंग स्किल्स में यहीं पे ख़त्म करती हूँ। और एप्लीकेशंस आप प्रैक्टिस कीजिए। नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे नोटिस राइटिंग और ड्राफ्टिंग ईमेल। हम दो टॉपिक्स करेंगे नेक्स्ट क्लास में, email writing and drafting notices. तब तक आपको कोई भी क्वेरीज हैं, ये क्लासेस के टाइम शेड्यूल के बारे में जानना है तो आप JEC polytechnic semester classes का टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ आप JE CLASSES Meerut का मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं जो कि आपको प्ले स्टोर पे मिलेगा। बाकी इतने आपको कोई भी क्वेरीज है, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, आपको क्वेरीज है या तो वो आप कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you and have a nice day.